hello dosto, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप Cashify का इस्तेमाल करते हैं और आपने Cashify में पैसा कमाया है और उस पैसे को आप विड्रॉल करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, रिडीम करना चाहते हैं, कैसे ऐप से आप पैसा कैसे निकाल सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखें। एंड इस वीडियो के अंदर फुल प्रोसेस में आपको बैंक अकाउंट में जो है ऐड करके, यानी दोस्तों आपका बैंक अकाउंट में जो पैसा है ट्रांसफ़र करके भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो Cashify से पैसा विड्रॉल करना काफ़ी आसान है। उससे पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए हम सबसे पहले अपने Cashify ऐप को खोल लेते हैं, यानी दोस्तों ओपन कर लेना है। एंड ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर जो आपको सबसे पहले काम करना है ना, मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको नीचे में कुछ ऑप्शंस दिख रहा होगा, सेल, बाय, रिपेयर, सर्विस, यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन दिया जाता है। आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रोफाइल वाला जो ऑप्शन शो हो रहा है ना, आपको इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आप कुछ इस तरह के ऑप्शन में चले आइएगा, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो आपको काम करना है ना, इसके लिए आपको नीचे में जो है my account वाला एक बटन दिख रहा होगा, आप ध्यान से देखेंगे, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करते ही दोस्तों आपको पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे दिया जाता है। सबसे पहला ऑप्शन है पर्सनल डिटेल और यहाँ पर सेव payment ऑप्शन। तो मैं आपको बता दूं जिन बातों का आपको ध्यान रखना है ना, इससे पहले अगर आप यहाँ पर जो है कभी भी पैसा विड्रॉल नहीं किए हैं, पैसा नहीं निकाले हैं Cashify से, तो आपको इसमें जो है बैंक अकाउंट को ऐड करना होगा, ठीक है। अगर आपको बैंक अकाउंट ऐड करने नहीं आता है तो मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बना दिया है, आप हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं। एंड दोस्तों बिना आप बैंक अकाउंट को ऐड किए यहाँ से पैसा नहीं निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर सेव payment ऑप्शन पे क्लिक करके यूपीआई या फिर आपको जो है बैंक अकाउंट का नंबर डालकर आप अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर लीजिए। बैंक अकाउंट हमने ऑलरेडी ऐड कर रखा है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने पैसे को विड्रॉल करेंगे। विड्रॉल करने के लिए माई अर्निंग का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस में आप चले आइएगा, ठीक है। अभी आप देखेंगे तो मेरे Cashify बैलेंस में हंड्रेड रुपीज़ है, तो मैं यहाँ पर इसको विड्रॉल करने वाला हूँ। और कैसे विड्रॉल करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। विड्रॉल करने के लिए नीचे में आपको रिडीम नाउ का जो ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पर आपको रिडीम नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब रिडीम नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो कुछ इस तरह का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जितना भी यहाँ पर payment को निकालना है ना, जो भी आप यहाँ पर Cashify से पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं ना, उसको यहाँ पर type amount to be redeem के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जितना भी पैसा आप रिडीम करना चाहते हैं ना, उतना पैसा डाल दें। जैसे कि मुझे यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ निकालना है तो मैंने यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ को डाल दिया है। एंड हंड्रेड रुपीज़ को डालने के बाद आपको यहाँ पर रिडीम नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं।
आपको इस रिडीम नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों रिडीम नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पर किन चीज़ों से अपने पैसे को विड्रॉल करना चाहते हैं, जैसे कि बैंक हो गया, अमेजॉन, टाटा और भी काफ़ी सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो मुझे यूपीआई से करना है तो मैं डायरेक्ट यूपीआई के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। एंड दोस्तों हमने बताया था इससे पहले कि हमने ऑलरेडी यहाँ पर यूपीआई आईडी को ऐड किया था। अगर आपने नहीं किया है तो ऐड कर लीजिए, इसके बाद ही इसमें पेमेंट को आप यहाँ पर रिसीव कर सकते हैं। जो भी आपने यूपीआई आईडी को ऐड किया था या फिर बैंक को ऐड किया था ना, उसको यहाँ से चूज़ कर लीजिए। तो कंफर्म का बटन जो है वो हाईलाइट होगा। इसके बाद आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड क्लिक करते ही पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा पेमेंट है वो यहाँ पर बैंक में हमारा चला गया। और दोस्तों मैं आपको बता दूं दोस्तों ये जो पेमेंट है वो यहाँ पर 24 घंटे के अंदर में हमारे बैंक अकाउंट के अंदर जो है ये पेमेंट आ जाएगा, ठीक है। जो भी हमने यहाँ पर बैंक अकाउंट का डाला था ना वो ऑप्शन, उसमें जो है हमारे यहाँ पर देख सकते हैं पेंडिंग में जो है हमारा बैलेंस यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हमारा जो बैलेंस है वो कट चुका है। एंड दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं अपना बैलेंस, और दोस्तों हमारा जो बैलेंस है वो यहाँ पर जीरो हो चुका है, आप जैसे कि देख सकते हैं। और इस प्रकार से आपका जो यहाँ पर Cashify से एप्लीकेशन से जो पैसा है वो आप निकाल सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।